मुझे पूरा यकीन है कि आप ये वीडियो को देखने के लिए इसलिए आए हैं कोगि टॉपिक इसका टाइटल ऐसा है कि आप सोच रहे होंगे कि इस आपको नया तरीका मिल जाया जिससे आप चीटिंग कर सकें, माल प्राक्टिस कर सकें, नकल कर सकें लेकिन माफिय चाहूंगा आपको ऐसी कोई भी जानकरी यहाँ पर मिलने वाली नहीं है, जिसका यूज आप गलत परपस को सॉल्व करने में कर सकते हैं, लेकिन तरीका वही रखते हैं वे भी कॉंसेट बिल्कुल चेंज कर देंगे, ताकि आप करें भी अच्छा और मिले भी कि कितने लोग अपने क्राइटरिया को चेंज कर सकते हैं, यानि कि अगर आप ये बात मानते हूं, याद टीचर मैं यह चीज देख चुका हूं, देखते रहते हैं जब हम एकजाम में ड्यूटी करते हैं, तो कई बच्चे एक से एक इनोवेटिव आइडियास निकालते है चीटिंग करने के, नकल करने के, जो बेसिक हैं वो मैं आपको होताता हूं, और कुछ एडवांस हैं वो तो आप मुझसे ज़्याद अच्छे समझते हूंगे, बेसिक चीज़ें वह यह हैं कि वो चिठा पकड़ लेते हैं, शोट चोटा कागज में लिक लिक के रखे रहते हैं, दूसरा क्या करते हैं, कि इस कागज के टुकड़े के बाद वो चूटे-चोटे प्रिंट आउट लेते हैं, कागज टुकड़ा रिटान भी हो सकता है, कागज टुकड़ा बहुत माइक्रो प्रिंट राउट भी हो सकते हैं, वतलब अगर पेज बड़ा है, तो उसको चोटा सा करके उसका प्रिंट आउट निकाल सकते हैं तीजा तरीका वो क्या करते हैं अगल बगल पड़ोसी से इससे उससे देखते रहते हैं चौथा चीज क्या करते हैं कि वो उन questions को निकाल लेते हैं जिनको लगता है कि ये question important है और exam में आ सकता है तो उसी का वो answer लिखके रखते हैं मतलब ये उनका अंदाजा है वो लिखके तो रखेंगे बहुत कुछ और depends upon the किसमत कि कौन से question फसा वो उसी question paper को निकाल के उसी answer sheet को निकाल के रखेंगे जिसका question फसा हुआ है तो ये चीजें करने में फ्री का समय तो लगता ही है न मतलब आपको समय तो लगाने ही पड़ा मेनत तो करनी ही पड़ी तो अगर आप इसी चीज़ को थोड़ा plan भी में कर लो तो नकल का ये जो प्रकासर करना चाहिए बुरा effect है वो भी नहीं होगा वो आपको marks भी अच्छे होगे आप questions को लिखे उनके notes बना लीजे तो आप जब notes बनाएंगे notes बनाते बनाते रहेंगे तो आपको वो questions समझ में आई ही जाएगा अब वो questions exam में आएंगे तो भी ना किसी फर्रे के चिट्थे के आप उसको लिख सकते हो दूसरा कि अगर आप ऐसे चोटे चिट्थे बनाते हो अगर hand return में करते हो मैं बताऊंगा print के बारे में अलग से अगर आप ऐसे चिट्थे में हाँ से लिख करके कुछ नकल बनाते हो और इनको ऐसी जगा पर रखते हो जहां से कोई देख न पाए shirt के अंदर collar के बीच में तो आप एक काम करो यही करो लेकिन इसको exam hall में लेके मत जाओ आप चोटो टकागा तुकडा लीजे मेरे हाप में एक diary होती न पैड होता है इसका एक paper लिखा होगा है इसमें आप classification लिख लो एक classification किसी भी class का anti-appertensive का या जिसको आपको समझ में दल्दिय से नहीं आता उसका लिख लो इस चिट्थे को पकड़ के अपने साथ college में लेके जाओ exam के समय नहीं daily college जब जाते हैं routine में exam सुरू होने से काफी पहले semester के starting से आप अपने पास लेके जाओ जब आप बस में बैठते हों इसी चिट्थे को निकाल रहे हो कि बूग लेकर जाना तो डिक्कश हो सकता है आप के लिए तो छोटे से कागज को रखो और यहाँ पर पढ़ो कि ए classification क्या है दो तीन बार अगर आप इसको खोल के देखोगे तो आपको वो recall हो जाएगा तो यह चिट्था वहाँ भी काम आया यहाँ भी काम आया अंतर इतना वहाँ आप गिल्ट के डर के मारे हो गलत काम कर रहे हो यहाँ पर आप इमांदारी से महनत कर रहे हो दूसरों से अलग तरीके से कि आप छड़ चीदों को अपने पास में रखो जब समय मिला आपके पास खाली तमे निकाल लिया अज को पढ़ने लग गए यह तरीका हो गया इसके बाद एक चीज़ और करते हैं हम क्या करते हैं हम जो भी किताबे होती हैं सपोज यह अगर फार्मकोलोजी की किताब है तो इसका कोई इंक्पॉर्टन टॉपिक होगा तो इसको आप लोग माइक्रो जिरॉक्स करवा लेते हो इतने से कांगच पे पूरा फोटोकॉपी हो जाएगा बहुत चटट चटट फोटोकॉपी हो जाएगा आप उसको इसलि कॉलिज रूटीन मिले के जाएगे ताकि आपके पास चोटा फॉकेट बुक बन सके यह बुक देख रहे हैं आप इसका नाम है पॉकेट एटलास ऑफार्मकोलोजी मतलब इसमें आपको फार्मकोलोजी की मैक्जिमम कॉंसेट मिलेंगे लेकिन इसके तरह या इसके जैसे औ बड़ी बड़ी बुक का इसी बुक का अगर आप मैक्रोजीरास कराते हूँ तो चोटा चोटा साइस हो जाएगा तो इससे इतना बड़ा बुक बहुत चोटे बुक में आ जाएगी मैं तो यह एक्जामपल दिखा रहा हूँ इससे भी छोटा बुक बंदर के आ जाएगा जिसे आप अपने पॉकेट में आराम से एक डायरी की तरह रख सकते हो छोटा सा उसका प्रिंट आउट हो जाएगा उसकी छोटी सी बाइंडिंग हो जाएगी और इस टपल भी मार के आप रख सकते हो तो जब कभी भी आपको पढ़ने का समय मिला छोटी किताबों की तरह पढ़ने लगे तो आप जो चीज कर रहे हो वो चीज सही तरीके से सही जिशा में ले जाएंगे तो आपका नौलेज और बढ़ जाएगा और गिल्ट भी नहीं होगी अगला जो माल प्रैक्रिस हम करते हैं एक्जाम हाल में बैठा हुआ है कोई question paper मेरे पास आया है और इस question करना है कर रहे हो सही लेकिन जगा है गलत एक्जाम हाल में यह चीज नहीं करनी है जब आपकी classes चल रही हो डेली रूटीन में चल रहे हो दब आपको पढ़ा रहे हो और आपको वो चीज समझ मिलना आई हो तो teacher से सवाल करिए कि sir मुझे समझ में नहीं आया इसका answer क्या है अगर teacher से satisfactory answer मिलता है तो बहुत अच्छी बात अगर आप hesitate करते हो जो कि बिल्कुल नहीं करना चाहिए तो कोई बात नहीं teacher से ना सही अपने class के उन बच्चों से पूछिए जो इस चीज को समझ चुके हैं तो यहां आप पूछे भई आप लेको समझ में नहीं आया concept ज़र पूछे जाते हैं तो उसमें बच्चे क्या करते हैं आपका question paper आपको मिला सामने वालग question paper सामने वालग मिलेगा इसमें तो कोई set वगरा होते नहीं है इंदुनिस्टी exam में एक ही set होता है तो उसमें क्या करते हैं बच्चे जो objective है उनमें सही टिक लगा देते हैं चुट च अगर आपके त्यारी हो जाएगी अगर यही practice अगर आप अलग-अलग साल की question paper साथ करते हैं और आपके प्रेंट से मदद लीजे कि इसका solution कैसा बनेगा तो आपके तैयारी हो जाएगी अगर यही practice अगर आप अलग-अलग साल की question paper प्रेंट करते हैं तो आपको नकल मारने की ज़र्वत नहीं पड़ेगी और आप नकल चीज से हो सकते हो कि आप बताने वाले बन जाओ मतलब गधे हो करके किछी से पुष्टाज करने की बजाए आप intelligent बन करके बाकी लोगों को समझाने लगोगे कि इसका answer यह होगा ऐसे होगा और वो भी exam hall में नहीं बलकि आपके classroom में तो इस तरीके से कुछ basic चीज़ों को हम follow कर सकते हैं जैसा आप करते हैं और उससे हम सीख सकते हैं एक और तरीका high-tech हाने की थोड़ी समझाना उसकी कम बनती है बट still it is possible कोकि बड़े-बड़े exam में भी यह लोग करते रहते हैं अगला तरीका क्या करते हैं कि वो छोट करते हैं अब वो gadget अलग तरीके के हो सकते हैं जो हम जैसे साधान टीचर के समझ से परे हैं वो उनके intelligence से हम बहुत पीछे चल रहे हैं तो वो उस intelligence का use करते हैं gadgets का use करते हैं कि सामने वाले से question पूछें डिसकस करें और उसका answer चिप-चाप लिखने सुरू कर दें gadgets का use करिए mobile, whatsapp, chat, twitter जो भी use करना करिए लेकिन exam से पहले ताकि आप ऐसे व्यक्ति से नए व्यक्तियों से contact बना सकें जो आपके college के तो नहीं हैं दूसरे college के हो सकते हैं हो सकता है कि subject expert हो सकते हैं जैसा example है हम solution pharmacy और आप आप हमसे facebook से भी chat कर सकते हो हमारा whatsapp का group है उससे भी आ सकते है बट उसके लिए आपको offline student मनना पड़ेगा तो आप हमसे जो app है हमारा उससे directly chat कर सकते हैं महीं आपको response करता हूं YouTube के comment box में भी आप कर सकते हैं तो आपको मेरे बीच एक direct conversation हो गया जो की बहुत ही अच्छा और healthy manner में है वो आप कर सकते हो और भी कई चीज़े हैं जिसका use हम अपने knowledge को boost कर सकते हैं without applying any नकलची का थपपा आपके उपर लगेगा भी नहीं और concept भी clear हो जाएगा मुझे पता है कि आपने सहधिकतर लोगों ने वीडियो को बीच में skip कर दिया होगा क्योंकि जो सोच करके यह वीडियो देखने आये थे कि नकल कैसे मारें नकल की कैसे कैसे त्यारी करें वह तो आपको नहीं मिला यहाँ पर बलकि आपको suggestion free में मिल गए कि कैसे त्यारी करें जो को आपको बिल्कुल पसंद नहीं है आप यह बिल्कुल चाहते ही नहीं को कोई आपको सला दे क्योंकि आप तो चाहते हो कि मैं नकलची हूं नकलचे बना रहूं तो नकल मारने के तरीके बताया जाए, वैसा आपको यहाँ पे नहीं मिला, तो आप यहाँ सोच करके आये थे, लेकिन अगर किसी का थोड़ा भी घृदया परिवर्तन हुआ है, जब कुछ knowledge मिला हुआ है, तो well and good, thank you so much for this video, नमश्कार, take care, कोई comment है, कोई suggestion है, कि आप किसी यहाँ टॉपिक पर चाहते हैं, कि हम आपसे बात करें, तो आप हमें comment में comment कर सकते हो, अगर आप पूरे MCQs चाहना चाहते हैं, कुछ specific subject के जिसे हमने upload किया है, उसके लिए आप download कर सकते है, solution pharmacy का mobile app, जिसका link आपको description box में मिल लाएगा, उसके बाद store tab में जाएगा, mobile के नीचे होगा app के नीचे, उसके बाद आप course में पहुंच जाएगे, solutions best ever का course है, इसे आप जरूर देखें, उसके folder सब folder को देखें, आपके लिए काफी useful और fruitful होगा, thank you again, take care.